तो नमस्कार दोस्तों आपका स्वागत है हमारे यूट्योप चैनल पर और हमारे फेस्बुक पेज पर जिसका नाम है Supplements विला अधर हम आपको बदाते हैं Supplements related हर एक बात हर एक पौंट हर एक knowledge जो आपको supplement खईने से पहले ध्यान रखनी चाहिए और supplement खईते टाइम आपके काफी काम आने वाली है और दोस्तों हमारे चैनल का goal भी है कि हम आपकी help कर सकें आपको हर एक information दे सकें supplement के regarding जो market में available है दोस्तों आज हम फिर आजे आपके सामने एक नई वीडियो के साथ औ और दोनों की demand market में बहुत ज़्यादा अच्छी बनी रहती है और दोस्तों brand wise भी dimatize भी काफी अच्छी और well-known company है और दोस्तों ultimate nutrition भी काफी अच्छी और well-known company है दोस्तों दोनों products के नाम आपने कभी न कभी सुने होंगे और दोस्तों मुझे इन दोनों products की सबसे ज़्य ज़्यादा inquiries आती है customers के मन में सबसे ज़्यादा सवाल होते हैं dimatize ISO 100 ultimate nutrition ISO sensation को लेकर तो दोस्तों मैंने सोचा कि आज मैं इनी दोनों पर वीडियो बना दूँ दोनों की आपस में fight करा के देख लेते हैं कि दोनों में से कौन सा better option है आप लोगों के पास में तो दोस्तों च दोस्तों इसकी एक scoop है 32 ग्राम की और दोस्तों इसमें total serving है 71 उस हिसाब से दोस्तों इसकी एक scoop में आपको मिलेंगी 120 calories इसमें आपको total fat मिलेगा 0.5 ग्राम इसमें आपको sodium मिलेगा 160 mg इसमें आपको potassium मिलेगा 220 mg इसमें आपको total carbohydrates मिलेंगे 2 ग्राम और दोस्तों इसमें आप आपको प्रोटीन मिलने वाला है 25 ग्राम जी यहां दोस्तो 32 ग्राम की स्कूप में आपको 25 ग्राम प्रोटीन मिलेगा दोस्तो इसके लावा आपको इसमें केल्शियम और आईरन भी मिलने वाला है तो दोस्तो यह nutrition facts की जो picture है वो screen के ओपर भी आ रही है वहां से भी आप एक बार notice कर सकते हैं और दोस्तो अगर हम यहाँ पर ingredients की बात करते हैं तो दोस्तो यह protein hydrolyzed whey protein isolate और whey protein isolate से मिलकर बना है दोस्तो protein की majorly जो होती है वो तीन form होती है जिसमें आपका concentrate protein उसको filter करते हैं तो आता है isolate protein और द chemical के आता है hydrolyzed isolate whey protein दोस्तो इसमें आपको hydrolyzed isolate whey protein और isolate whey protein मिलेगा वहीं पर अगर हम ultimate nutrition iso sensation की बात करते हैं तो दोस्तो इसकी एक scoop है 32 ग्राम की और इसमें total serving है 71 दोस्तो इसमें आपको calories मिलेंगे 130 इसमें आपको sodium मिलेगा 50 mg total carbohydrates मिलेंगे 1 ग्राम और दोस्तो इसमें आपको protein मिलने वाला है 30 ग्राम जियां दोस्तो diametize ISO 100 में हमको मिल रहा है 25 ग्राम प्रोटीन और ultimate nutrition iso sensation में हमको मिल रहा है 30 ग्राम प्रोटीन दोस्तो और scoop जो size है वो दोनों का बराबर है दोस्तो अगर हम यहाँ पर ingredients की बात करते हैं तो ultimate nutrition iso sensation isolate whey protein है यह pure isolate whey protein है इसमें आपको isolate whey protein मिलेगा तो दोस्तो आपने दोनों क की nutrition information को देखा दोस्तों अगर हम प्रोटी की बात करते हैं तो डाइमाटाइज आइसो हंड्रेड में हमको हाइड्रलाइज वे प्रोटीन आइसो लेट भी मिलेगा जब की जो अल्टीमेट की nutrition आइसो संसेशन है उसमें हमको वे प्रोटीन आइसोलेट ही मिलेगा जो आइसोलेट प्रोटीन से भी एक वर्म उपर को प्रोटीन सर्च कर रहे हैं तो उनके लिए डाइमाटाइज आइसो हंड्रेड जो है एक बैटर ऑप्शन हो सकता है यहाँ पर बट दोस्तों हाइड हाइडोलाइज आइसोलेट वे प्रोटीन और वे प्रोटीन आइसोलेट में कोई जाधा डिफरेंस नहीं होता है दोस्तों यहाँ पर साप साप ठकक्र आपको दिख रही है साप साप फाइड नजर आ रही है कि डैमटाइज आइसो हंड्रेड सरफ हमको एक स्टेप आगे जाता दिखता है hydrolyzed wave protein के मामले में और दोस्तों उसके अलावा dimetize iso 100 हमको किसी भी step में आगे जाता नजर नहीं आता जी यहां दोस्तों dimetize iso 100 में हमको एक scoop में 25 ग्राम protein मिलेगा और जब की हमको ultimate की में nutrition iso sensation में 30 ग्राम protein मिलेगा तो दोस्तों यहां पर साफ साफ आपको दिख रहा है कि iso sensation dimetize iso 100 से थोड़ा आगे जाता नजर आता है overall fight में दोस्तों इसके बाद हम second stage की बात करते हैं जहां पर हम इनकी amino acid profile को compare करेंगे देखेंगे कि किसमें कितने ज्यादा amino acid profile की बात करते हैं तो दोस्तों हमको dimetize iso 100 में BCAA मिलेंगे 5.5 ग्राम और दोस्तों iso sensation में हमको BCAA जो मिलेंगे वो मिलेंगे 6.75 ग्राम जिया दोस्तों BCAA brand chain amino acid leucine, valine, isoleucine इनकी जो total quantity है वो iso sensation मिलेगी 6.75 ग्राम और यहां पर भी dimetize iso 100 हमको पीछे जाता नजर आता है दोस्तों dimetize iso 100 में हमको glutamine मिलेगा 4.4 ग्राम और दोस्तों iso sensation में हमको glutamine मिलने वाला है 5.1 ग्राम दोस्तों यहां पर glutamine भी हमको iso sensation में ज़्यादा मिल रहा है दोस्तों यहां पर winner हमको साफ साफ ultimate nutrition iso sensation नजर आता है दोस्तों अब हम बात करेंगे तीसरी stage की और दोस्तों तीसरी stage सबसे ज़्यादा important stage होती है क्योंकि यह stage consumer के लिए सबसे ज़्यादा matter करती है यहां पर हम बात करेंगे इनके price को लेकर कि इनका price कितना है और दोस्तों इनकी per scoop cost कितनी आएगी दोस्तों अगर हम diametize iso 100 की बात करते हैं तो इसके importer है GMC और दोस्तों उन्होंने इसका MRP दिया हुआ है 10,299 और दोस्तों अगर हम इसके selling price की बात करते हैं supplement villa पर तो दोस्तों supplement villa पर इसका selling price है 7200 7200 रुपे after discount दोस्तों उस हिसाब से इसकी एक scoop हो गई almost 101 रुपे की जिया दोस्तों मतलब 101 रुपे की आपको इसकी एक scoop मिलेगी जिसमें आपको 25 ग्राम प्रोटीन मिलने वाला है दोस्तों वहीं पर अगर हम ultimate nutrition iso sensation की बात करते हैं तो दोस्तों इसके जो इंपोर्टर है वो है करन्ट सेलिंग प्राइज है 5200 जिया दोस्तों 5200 इसका अभी करन्ट सेलिंग प्राइज है सप्लीमेंट विला पर दोस्तों उस हिसाब से इसकी एक scoop हो गई 73 रुपीज की दोस्तों दोस्तों आप देख रहे हैं कितना बड़ा फासला है यहाँपर इनके प्राइज हो सकता है कि जब आप इस वीडियो को देखने के बाद कौल करें या करें सप्लिमेंट विला पर तो आपको 100-200 रुपे का कुछ देखने को मिले तो दोस्तों यह चीज में आपको इसलिए बता रहा हूं कि मेरे पास अक्सर यह कोश्चन आता है कि सर आपने वीडियो में कुछ प्राइज बताएं हैं और सप्लिमेंट विला पर हमको कुछ प्रा हाइडरॉलाइज आइशुलेत वेपरोटीन की र्यॉक्षार्मेंट है अगर आप हाईडरॉलाइज आईसुलेट वेपरोटीन को ढूण रहे हैं तो डायमटाइज आइसु अहंडर आपके पास में अच्ची चॉइस हो सकती है दोस्तों उसके अलावा दोस्तों अगर प्रोटीन की वो आपको मिलेगी 30 और दोस्तों servings के मामले में भी ये बाप है सब का इसकी 69 serving आती है चॉकलेट फिलेवर में और 71 serving आती है कैफे ब्रेजीन फिलेवर में दोस्तों उसके बाद भी choice आपकी होने वाली है कि आपको dimetize iso100 चाहिए या ultimate nutrition iso sensation चाहिए इसके नूट्रिशन आइसो संसेशन खई न चाहें दोस्तों दौनों ही आपको सप्लिमेंट विला पर हंडर परसेट और मिलेंगे उनके करंट इंपोर्टर के साथ मिलेंगे और फ्रेश लॉट के मिलेंगे मतलब ऐसा नहीं होगा कि वो दो महीने तीन महीने बाद एक्सपायर होने और धोस्तों अगर आपNever Nutrition Iso Sensation मंगाते हैं तो अपको पढ़ेगा Skills तो अगर आपको वीडियो अच्छे लगे है तो आप इसे लाइक कीजे हमारे चैनल को सबस्क्राइब कीजे इसी तरह केगी वीडियो स देखते रहने के लिए क्यूकि हम आपकेन लिए इसी वीडियो लाते रहेंगे जो आपको अपडेट रखेंगी अवियर रखेंगी मार्किट में एविलेबल हर एक सप्लिमेंट से अगली बार मिलेंगे हम किसी नई वीडियो में किसी नई प्रोडेक्ट के साथ तब तक के लिए दोस्तो नमस्ते चैनल जरूर सब्सक्राइब करें और बेल आइकन भी जरूर रबाएंगे